Hello friends, Competition Community के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करते हैं CGPSC प्रीलिम्स ओरिएंटेड फिजिक्स के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को, और ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफी यूजफुल होंगे। इसी आशा के साथ आज का सेशन में हम फिजिक्स के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को कवर करते हैं जो अलग-अलग एरिया से लिए गए हैं और ये काफी कंसेप्चुअल भी हैं। तो देखिए, ध्यान दीजिए, हम केवल अप्लाइड फिजिक्स वाले पार्ट को देख रहे हैं जहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और हमने कोशिश किया है कि ये एनसीईआरटी और जो गवर्नमेंट सोर्सेज से जो अलग-अलग फैक्ट होते हैं वहां से हमने ये क्वेश्चन का समावेश किया है। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, प्रकाश वर्ष इकाई है, light year is the unit of, क्या ये दूरी की है, समय की है, या फिर प्रकाश तीव्रता की है, या द्रव्यमान की है? तो लाइट ईयर के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आप याद रखिएगा कि सूर्य की किरणों के द्वारा एक वर्ष में ट्रेवल की गई दूरी को, है ना, हमने कहा कि सूर्य की किरणों के द्वारा एक वर्ष में जितना दूरी जो है वो ट्रेवल करता है, यात्रा करता है, उसे हम एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। तो ये बहुत बड़ा यूनिट होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं? तो यहाँ पे हम दूरी के लिए यूज करते हैं इसे, ठीक है, याद रखेंगे, डिस्टेंस के लिए यूज करते हैं कि प्रकाश की किरणों के द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी। अच्छा, आप इससे रिलेटेड एक दो फैक्ट याद ये भी रख सकते हैं। जैसे हमारा यहाँ पे क्या है, मान लो सन है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा अर्थ है, तो सन से लेके अर्थ तक आने में सूर्य की किरणों को कितना समय लगता है ये भी पूछा जाता है, व्यापम में तो पूछ ही चुका है। याद रखेंगे आठ मिनट सोलह दशमलव छह सेकंड, ठीक है, आठ मिनट सोलह दशमलव छह सेकंड लगता है। लेकिन जब हम बात करते हैं क्या मून की, चंद्रमा की बात करते हैं, तो मून की जब हम बात करेंगे तो मून का या चंद्रमा का खुद का प्रकाश तो होता नहीं है, आप सभी को पता होगा। केवल वो क्या है, सन से जो निकलने वाली किरणें हैं, सूर्य की किरणें जब उस पर पड़ती हैं तो परावर्तित होकर हमारे तक पहुंचती है। चंद्रमा का खुद का कोई प्रकाश नहीं होता, याद रखेंगे। तो यहां से हमारे तक पहुंचने में कितना लगता है, 1.28 सेकंड, ठीक है, ये फैक्ट आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं। पानी का घनत्व अधिकतम होता है, the density of water is maximum at, किसमें है, क्या 100 डिग्री, 4 डिग्री, 0 डिग्री या माइनस फोर डिग्री? तो सबसे पहले आपको एक बात समझ में आ रहा, आ रहा होगा कि 100 डिग्री में तो, इसका क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट होता है, क्वथनांक होता है जल का, ठीक है, और 0 डिग्री में क्या होता है, इसका फ्रीजिंग पॉइंट यानी हिमांक होता है। तो अब ये दो तो नहीं हो सकते आई गेस। अब यहाँ पे बात करते हैं माइनस फोर और फोर में, तो यहाँ पे डेंसिटी याद रखिएगा, जब हम पानी को क्या करते हैं यहाँ पे देखते हैं तो 4 डिग्री में जो होता है इसका घनत्व क्या होता है, डेंसिटी मैक्सिमम होता है। इसे घुमा के पूछा जाए कि किस डिग्री पर, लाइक वाटर का आयतन या वॉल्यूम सबसे कम होता है, तो ये इसी 4 डिग्री पर। तो 4 डिग्री पर डेंसिटी ज्यादा तो आयतन कम होगा, क्योंकि आपको पता है घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन, ये तो आप जानते ही होंगे। तो इसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ पे हम इस बात को समझ ही सकते हैं, लॉजिक लगा सकते हैं, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है।
तो यहाँ पे मास अपॉन दैट वॉल्यूम और ये डेंसिटी हो गया। तो यहाँ पे चार डिग्री पे सबसे ज्यादा है तो चार डिग्री पे जो है वॉल्यूम सबसे कम होगा। तो ये बातें आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम चलते हैं कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की ओर। देखिए यहाँ पे दिया हुआ अगला, हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन की स्याही निकलने लगती है। हम यहाँ पे फाउंटेन पेन की बात कर रहे हैं, इंक वाले स्याही की बात कर रहे हैं। तो क्या हाँ ऑप्शन देखिए, वायु दाब या एटमॉस्फेरिक प्रेशर में कमी के कारण, वृद्धि के कारण और स्याही के आयतन में वृद्धि के कारण, अत्यधिक भार के कारण। तो भार के कारण तो कुछ होता नहीं है, वो कोई छोटी सी चीज है, ठीक है। स्याही के आयतन में वृद्धि के कारण ये भी नहीं हो सकता, ये दोनों में से एक होगा। तो याद रखेंगे दाब में कमी होता है तो स्याही क्या है नीचे गिर जाती है, तो इसलिए क्या है फाउंटेन पेन या इंक वाले पेन जो है एरोप्लेन में अलाउड नहीं होती। तो यहाँ पे वायु दाब में कमी के कारण इसका क्या है, इसका आंसर है A is the right answer, ठीक है। वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं, क्यों होती हैं? देखिए वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं तो यहाँ पे देखेंगे क्या है, सतही तनाव या सरफेस टेंशन, पृष्ठ तनाव भी इसे कहते हैं, है ना। वायु के वातावरणीय घर्षण के कारण, due to atmospheric friction of air, गो, आ, गोल पृथ्वी के गुरुत्व के कारण, जल वर्षा जल की श्यानता यानी विस्कोसिटी के कारण। तो यहाँ पे इसे भी देखिए, सबसे पहले याद रखेंगे सरफेस टेंशन से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस बार-बार पूछे जाते हैं। सरफेस टेंशन ये होता है, मान लो यहाँ पे पानी है, ठीक है, पानी ये है और इधर हम देखते हैं कि यह पानी है, मान लो कोई ये जगह है, मान लो कोई पॉन्ड है, तालाब है या कोई बर्तन भी है, तो हम क्या देखते हैं इसके ऊपर में क्या करता है, एक पतली सी झिल्ली या मेम्ब्रेन हम इसे कहते हैं, बन जाती है। उसे एक्चुअल में आ, कहा जाता है सरफेस टेंशन के रूप में ही उसे परिभाषित किया जाता है। कहा यह जाता है कि जल जो है न्यूनतम से न्यूनतम, मिनिमम से मिनिमम जगह घेरने का कोशिश करता है और उसके सरफेस पे एक मेम्ब्रेन नुमा लाइक एक पतली लेयर बन जाती है, जो उसको क्या करता है कम से कम वॉल्यूम जो है वायतन जो है घेरने का प्रयास करता है, तो एक दाब क्रिएट होता है, दबाव क्रिएट होता है, ठीक है, ऊपर से नीचे की ओर। तो ये क्या होता है आपका, ये होता है सरफेस टेंशन। तो वर्षा की बूंदें जो गोलाकार होती हैं इसी के कारण होता है, ठीक है, वर्षा की बूंदें गोलाकार होता है इसी कारण होता है। आपको आ, एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि साबुन के बबल जो है गोल बन जाते हैं, क्यों? इसी सरफेस टेंशन से आप उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये बात है सभी क्लियर हो गई। आगे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। सोनार, सोनार रेस अधिकांशतः प्रयोग में आता है या करते हैं किसे? Sonar is mostly used in, क्या है अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा, डॉक्टरों द्वारा, इंजीनियर द्वारा और नौचालकों द्वारा। तो यहाँ पे इसका आंसर याद रखेंगे, सोनार रेस जो होता है और राडार रेस दो महत्वपूर्ण कंसेप्ट आता है। आपने तो राडार का नाम सुना ही होगा और वैसे ही एक होता है सोनार, ठीक है। सोनार में क्या होता है, देखिए यहाँ पे सोनार रेस में बेसिकली हम अल्ट्रासाउंड पराश्रव्य ध्वनि का प्रयोग प्रयोग करते हैं, पराश्रव्य यानी अल्ट्रासोनिक, और इसमें क्या होते हैं हम रेडियो तरंग का यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान देंगे, इससे संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जैसे कि इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है, वहां पे आप रडार एक्टिवेट कर लिए और वहां पे एयर में जो भी मूवमेंट है वो राडार के पकड़ में आ जाएगी। लेकिन जब हम देखते हैं किसी डीप ओशन में, मान लो अटलांटिक ओशन चले गए, इंडियन ओशन में हैं आप और कुछ चीजें ढूंढ रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप अटलांटिक ओशन में जा रहे हैं, वहां पे मान लो आपको वो जगह दिख जाती है जहां पे टाइटेनिक डूबा था, तो आपको इतनी गहराई का चीज कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे सीधा क्या होता है, जैसे कि ये ये आपका समुद्र की सतह है, यहाँ पे कोई जहाज जो है मान लो पड़ी हुई है, तो यहाँ से क्या हो जाता है, सोनार रेस इस प्रकार उसे भेजा जाता है, कौन सा, अल्ट्रासोनिक जो है अल्ट्रासाउंड भेजा जाता है, पराश्रव्य, और यहाँ से क्या होती है, रिफ्लेक्ट होके आएगी, है ना, वहां से रिफ्लेक्ट होके आएंगी, तो यहाँ इस चीज को जो है आपको सिग्नल मिल जाएगा। तो बेसिकली जो है नौवहन नेविगेटर इसे यूज करते हैं, ठीक। तो ये चीजें याद रखेंगे, तो डी इसका राइट आंसर है। अब यहाँ पे इन दोनों का फुल फॉर्म भी आप लिख लीजिए, क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो राडार है तो आर ए का मतलब तो रेडियो हो गया, ठीक है, रेडियो हो गया, और यहाँ डी ए का मतलब डिटेक्शन हो जाता है, और उसके बाद रेगिंग, रे, रेंजिंग, ठीक है, रेडियो डिटेक्शन रेंजिंग, ठीक है, रेडियो डिटेक्शन, डिटेक्शन रेंजिंग। और सोनार का तो ये यहाँ पे साउंड आ गया, क्योंकि साउंड वाला वेव यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पे साउंड है ना, sound navigation and ranging, ranging, ठीक है। तो यहाँ पे साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग याद रखेंगे, और यहाँ पे लिखेंगे क्या, रेडियो डिटेक्शन रेंजिंग लिखेंगे। ये बातें सभी को क्लियर हो गई। तो ये चीजें पूछी जा सकती हैं, अब याद रखेंगे। उसके बाद देखिए केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप क्या है। बहुत आसान है और बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे स्टूडेंट इसमें मिस्टेक करते हैं। जैसे हमारे बॉडी का टेम्परेचर कितना है, तो अगर आप इसे देखना चाहें तो बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है, सीधा सीधा क्या कहेंगे, 98.6 जो है डिग्री सेल्सियस कहेंगे, बट ये तो गलत है, ये फ़ारेनहाइट में होता है भाई, ये किस में होता है, फ़ारेनहाइट में होता है। तो 98.6 को क्या करते हैं, फ़ारेनहाइट में मापते हैं। और यदि हमारे बॉडी का टेम्परेचर सेल्सियस में कहा जाए तो कितना होगा, एक्चुअल में होता है 36.9 डिग्री सेल्सियस, लेकिन हम इसे कितना कह देते हैं, 37 डिग्री सेल्सियस कह देते हैं, ठीक है। याद हो, ये चीजें याद रखेंगे, ठीक। तो अब यहाँ पे पूछा क्या है, शरीर का सामान्य ताप है, बट यहाँ तो ऑप्शन सब केल्विन में दिया हुआ है, तो केल्विन में दिया हुआ है तो घबराइए मत, मैं बहुत आसान सा तरीका बता रहा हूँ। जब भी आपको केल्विन में बदलना हो तो kelvin equal to Celsius plus 273 कर देना। तो हमारे शरीर का टेम्परेचर कितना होता है, 37, तो यहाँ 37 इसकी वैल्यू रख लीजिए, 273 हो गया, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा इसका वैल्यू, यहाँ पे देखेंगे सात तीन दस, सात तीन दस ग्यारह, ठीक है, और उसके बाद दो एक तीन, तो 310 क्या हो जाएगा, केल्विन हो जाएगा। ऑप्शन में है क्या देखिए, two eight, two ninety, three hundred, ठीक है, यस, डी इसका राइट आंसर है। तो इस प्रकार डी से याद रखेंगे, है ना। यहाँ पे इसका जो है, आ, हम यहाँ पे इस क्वेश्चन के हिसाब से 310 केल्विन इसका उत्तर है। आपको एक और महत्वपूर्ण कंसेप्ट बता देता हूं। देखिए आपके पास चार स्केल होता है, सेल्सियस स्केल, फ़ारेनहाइट स्केल, है ना, एक रोमर स्केल होता है और एक होता है केल्विन स्केल। तो मान लो बेसिकली ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ पे, केल्विन से सेल्सियस तो बदल ही लोगे आसानी से। मान लो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का पूछ देता है तो आप कैसे याद रखेंगे? आप याद रखेंगे सी बटे सी बटे पांच इक्वल टू, ठीक है, F minus thirty two upon nine. इस फॉर्मूला में आप रख के याद रख सकते हैं। आपको किसी एक चीज की वैल्यू प्राप्त करनी है, ठीक है, तो एक चीज याद करनी होगी, एक चीज तो गिवन होगा, दिया गया होगा, तो इस फॉर्मूला से आप ये निकाल सकते हैं सी बटे पांच बराबर एफ माइनस थर्टी टू बटे नौ। तो यहां से याद रख सकते हैं। केल्विन, आपको केल्विन से सेल्सियस बदलना है तो ये याद रख सकते हैं। एक और फॉर्मूला भी है, तो उतना कॉम्प्लिकेटेड मत जाइए, चारों का एक दूसरे के साथ संबंध होता है, ठीक है, तो बस याद रखेंगे। आगे बढ़े हम, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो सूर्य ग्रहण होता है जब, बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, सोलर इक्लिप्स कब होता है? पहला, चंद्रमा सूर्य पृथ्वी के बीच आता है, चंद्रमा सूर्य सूर्य चंद्रमा पृथ्वी के बीच आता है, पृथ्वी चंद्रमा सूर्य के बीच। अरे बाप रे, इतना कंफ्यूजन टाइप का ये क्वेश्चन दिख रहा है। अब ऐसे ही इसमें इस टाइप के क्वेश्चन को मिस्टेक करके आते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे बहुत सरल तरीका बता रहा हूँ। हमको ये पता है कि चंद्रमा का कोई प्रकाश नहीं होता, हमको ये पता है कि चंद्रमा की खुद की कोई लाइट नहीं होती, केवल वो रिफ्लेक्टेड वाला होता है। हमारे पास सूर्य की किरणें जो है वहां पे जब चंद्रमा पर पड़ती है तो हमारे पास 1.28 सेकंड में क्या है, परावर्तित होके आता है। ये तो हम सभी को पता है। तो जब इस टाइप की क्वेश्चन सोलर इक्लिप्स और लूनर इक्लिप्स, चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण को अभी याद रखिएगा, मैं बता रहा हूं आप कभी भूलेंगे नहीं, ठीक है। आपको याद रखना है अल्फाबेटिकली ए से लेके आप जेड तक चलिए तो आपको उल्टा चलना है। किन किन चीजों में, सन में, उसके बाद क्या करते हैं मून में, और उसके बाद अर्थ में, ठीक है। तो जब ये तीनों चीजें देखते हैं तो अल्फाबेटिकली सबसे पहले कौन सा आएगा, एस आएगा, पीछे से हम आगे आ रहे हैं तो। उसके बाद क्या है, मतलब ए बी सी डी से चलेंगे तो सबसे पहले आप ऐसा भी याद रख सकते हैं, जो सबसे पहले आएगा उसे सबसे बाद में लिखिए। तो A B C D E, E आ रहा है तो सबसे बाद में हमने यहां लिख दिया। उसके बाद एम आ गया तो एम को बीच में लिख लिए। उसके बाद एस आया सबसे पहले तो इस प्रकार लिखें। तो आप उधर से लिखना चाहें इधर से लिखना चाहें, इस प्रकार हमको यह समझना है कि जो सीक्वेंस है सबसे लेटेस्ट को जो है सबसे जो पहले आता है <coughs> उसे क्या है सबसे बाद में लिखेंगे। तो अब इसका नंबरिंग कर दो भाई, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ठीक है, ये वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया। आपको मैं दो तरीका बताऊंगा, जो दोनों में से जो तरीका आपको सही लगे आप यूटिलाइज कर सकते हैं। एक तो हमको ये पता है कि चंद्रमा का खुद प्रकाश नहीं होता, उससे सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा इस प्रकार की नंबरिंग करके याद रख सकते हैं। आपको दोनों ही कंडीशन में क्या है, इसे क्या है स्टेबल रखना है, इसे उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। तो हम क्या देखेंगे, ये पहला जो है देखते हैं, ये पहली कंडीशन हो जाएगी, इसमें सूर्य को यहाँ रखते हैं। दूसरी कंडीशन में फिर से यहाँ सूर्य को रखते हैं। अब इसको जो है अलट पलट हमको करना ही पड़ेगा, पोजीशन चेंज करना पड़ेगा। तो दूसरे केस में एस ई एम हो जाएगा, ठीक है, एस ई एम हो जाएगा यहाँ पे।
समझ पा रहे हैं क्या? तो अब देखिएगा, जब हम इस बात को समझेंगे, जब हम एस ई एम सेम कहते हैं, हमने चंद्रमा को सेम कह दिया, तो जब चंद्रमा जो है चंद्र ग्रहण होता है यानी लूनर एक्लिप्स होता है, तो सूर्य और क्या है चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाता है। चंद्रमा को आप क्या मान लो, सेम सेम कोई भी चीज याद रख लो। और दूसरा चंद्र ग्रहण को क्या याद रख सकते हैं, उसका उल्टा एस एम ई से याद रख सकते हैं। ये सूर्य ग्रहण है, ये सूर्य ग्रहण है और ये चंद्र ग्रहण है, ठीक है। ये लूनर एक्लिप्स है, ये सोलर एक्लिप्स है, ठीक। एक तरीका ये हो गया, सेम से याद रखेंगे तो चंद्रमा सेम है तो उसके बाद उसका उल्टा सूर्य एस एम ई हो गया, एक ऑप्शन ये हो गया। दूसरा तरीका मैं और सरल तरीका बता रहा हूं, ये हो सकता है आपको समझ नहीं आया हो, लेकिन यहाँ पे देखिए हमको पहले कंडीशन में दोनों में क्या रखना है, सूर्य को रखना है, तो सूर्य को हमने रख दिया एस। उसके बाद हमको नहीं पता कि पहले पृथ्वी आएगी, पहले चंद्र जो है या चंद्रमा आएगा, तो आप क्या लिखते हैं, मान लो इसे एक गोला ले लेते हैं और इसे एक और गोला ले लेते हैं, ठीक। हमको ये पता है सूर्य, ये दोनों के बारे में हमको नहीं पता, तो हमको तो ये पता है कि सूर्य से किरणें निकलेगी और ये किरणें जो है यहाँ पे जाएंगी और किरणें पे यहाँ पे जब देखते क्या है, यहाँ पे ये वाला भाग, ये वाला भाग जो है अंधेरा हो जाएगा, यहाँ तक सनलाइट नहीं पहुंच पाएगा। तो दो कंडीशन हो सकती है, या तो इसे हम क्या मानेंगे, चंद्रमा मान लें, या इसे हम पृथ्वी मान लें। तो पहले हम चंद्रमा मान के लिखते हैं। तो जब सूर्य से निकलने वाली किरणें चंद्रमा की ये सतह पर पहुंचती हैं तो ये भाग क्या हो जाता है, ये भाग जो है तो रोक लेती ही इतने प्रकार, इतना जो है सनलाइट को। तो यहाँ पे जो है हमको जो है कुछ चीजें दिखाई नहीं देती, मतलब यहाँ पे रहने वाला कोई व्यक्ति को सूर्य का ये भाग जो है क्या होगा, अंधेरा दिखाई देगा कि नहीं, ये वाला भाग अंधेरा दिखाई देगा क्योंकि बीच में क्या कौन आ गया, चंद्रमा आ गया। तो अब इसे हम क्या कह सकते हैं, एस एम ई वाला कंडीशन कह सकते हैं, यानी कि ये सूर्य ग्रहण होगा। क्यों ग्रहण हो गया सूर्य ग्रहण? क्योंकि सूर्य का ये भाग जो है अंधेरा दिखा क्योंकि बीच में चंद्रमा आ गया, तो हमको सूर्य में स्पॉट या धब्बा दिखता है, जिसे हम क्या कहते हैं, सूर्य ग्रहण कहते हैं। समझ गए? मैं रिपीट करता हूं, सूर्य से निकलने वाली किरणें यहाँ पे आई चंद्रमा पर, ये भाग को उसने रोक लिया और यहाँ पर इसे आने जाने नहीं दिया। तो यहाँ से देखने वाला कोई व्यक्ति को क्या है, सूर्य का ये भाग जो है काला धब्बा दिखता है, ब्लैक स्पॉट दिखता है, और उसे हम क्या कहते हैं, सूर्य ग्रहण कहते हैं। लेकिन जब चंद्र ग्रहण की बात आती है तो फिर से हम क्या लेंगे, सूर्य बना लो भाई, उसके बाद यहाँ पे दो चीजें बना लो। तो दो दूसरे केस में हम यहाँ पे इसे अर्थ मानेंगे, इसे तो हम सन माने ही थे और इसे हम मून माने। तो इस केस में देखिए सूर्य से निकलने वाली ये किरणें यहाँ तक क्या है, जैसे आएंगी, बीच में भी पृथ्वी रुकावट आ गया, और हमको ये पता है कि मून का कोई कुछ प्रकाश होता नहीं है, खुद का, खुद की कोई लाइट नहीं होती। तो क्या होगा कि यहाँ पे जब यहाँ पे ये वाला भाग क्या है, डार्क डार्क स्पॉट दिखेगा। तो यहाँ पृथ्वी पे रहने वाला कोई व्यक्ति को क्या दिखेगा? ये चंद्रमा में ब्लैक स्पॉट, काला धब्बा दिखेगा, जिसे हम क्या कहेंगे? जिसे हम क्या कहेंगे? चंद्र ग्रहण कहेंगे, ठीक है। और इंस्टेंट याद रखना है तो इस प्रकार याद रख सकते हैं, सेम बराबर चंद्रमा, तो सन अर्थ मून, ठीक। तो इस प्रकार देखिए तो यहाँ पे कौन पूछा है? सूर्य ग्रहण, सोलर एक्लिप्स पूछा है, तो एस एम ई देखो, ठीक है, जहां पे एम मून जो है बीच में होना चाहिए, मून जो है बीच में होना चाहिए। देखिए यहाँ पे सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी के बीच आ जाता है, तो यहाँ पे सूर्य बीच में आ रहा है तो ये तो गलत हो गया। चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है, तो चंद्रमा, चंद्रमा क्या हो जाता है? ये है मून, सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ गया, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है, ठीक है। आप कोई दूसरा मेथड भी जानते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं, अल्टीमेटली क्वेश्चंस आपसे गलत नहीं होना चाहिए। क्लियर हो गया। अब देखते हैं ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पूर्ति करता है या पुष्टि करता है। तो यहाँ पे देखिए थर्मोडायनेमिक्स का जो लॉ है वो ये बताता है कि किसी को, किसी भी निकाय को अगर आप हीट देते हैं तो दो प्रकार की चीजों में यूटिलाइज होता है। पहला उसकी इंटरनल एनर्जी, आंतरिक ऊर्जा को बढ़ाने में, और दूसरा बाह्य कोई कार्य करने में, ठीक है। किसी भी को उष्मा देते हैं, थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ ये कहता है किसी भी निकाय या बॉडी को हम क्या देते हैं, हीट देते हैं, तो दो चीजों में यूज होता है। एक होता है उसकी इंटरनल एनर्जी को बढ़ाने में, कोई दूसरा एक्सटर्नल टास्क को करने में यूटिलाइज होता है। ये थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ है। लेकिन यहाँ पे जब हीट की बात करते हैं, हीट इज अल्टीमेटली वो क्या है, एनर्जी ही है। तो एनर्जी जो है क्या है, यूटिलाइज हो जा रहा है, वो कहीं पे यहाँ पे नष्ट नहीं हो रहा है। तो इस प्रकार याद क्या रखेंगे, ऊर्जा संरक्षण का नियम का जो है पालन करता है, क्योंकि हीट वास्तव में क्या है, ऊर्जा ही है, ठीक है। इस प्रकार इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए तो इसका उत्तर क्या है, ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, ठीक है, दैट इज नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पे आ रहा है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है, देखिए ये है जब प्रकाश जाता है हीरे से कांच में, जल से कांच में, वायु से जल में, वायु से कांच में। तो बहुत कंफ्यूजिंग दिख रहा है ये भी, इसकी ऑप्शंस तो याद रखना। पूर्ण आंतरिक परावर्तन टोटल एंगल रिफ्लेक्शन के दो महत्वपूर्ण शर्त हैं। पहला ये क्या है, सघन से विरल की ओर जाना चाहिए। सघन से इससे सॉल्व हो रहा है क्या, देखिए हाई डेंसिटी से लो डेंसिटी में जाना चाहिए सनलाइट। दूसरा ये होता है आपतन कोण, आपतन यानी इंसिडेंट एंगल का मान क्या होना चाहिए, क्रांतिक कोण के मान से ज्यादा होना चाहिए, क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए। क्रिटिकल एंगल क्या है अभी इस पे नहीं जाते हम, ठीक है। जब आ, हम यहाँ पे देखते हैं कि आपतन कोण का मान क्रिटिकल एंगल क्रांतिक कोण के मान से अधिक होता है तो उस केस में टोटल एंगल रिफ्लेक्शन होता है। तो देखिए ये दो महत्वपूर्ण शर्तें याद रखेंगे, बार बार पूछा जाता है। तो यहाँ पे देखिए पहले से सॉल्व हो सकता है ये, सघन से विरल, हीरा और कांच में जब हम देखते हैं तो हीरा ज्यादा डेंसिटी है, कांच कम डेंसिटी है, तो ऑप्शन नंबर ए ही है। तो इसका उत्तर क्या है, ऑप्शन नंबर ए है। बाकी में देखिए जल से कांच में, जल की तुलना में कांच ज्यादा डेंसर है, ज्यादा सघन है, वायु से जल, तो वायु से जल भी क्या है, ज्यादा सघन है। वायु से कांच, तो इसमें भी क्या है, ज्यादा सघन है। तो बाकी ऑप्शंस क्या है, गलत है, ये इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट, मोटर कार में पश्च दृश्य देखने के लिए कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है? समतल दर्पण, समतल उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, है ना। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि मोटर कार में पीछे का दृश्य, जैसे आप बाइक चलाते हैं या कार चलाते हैं तो देखना आपकी लेफ्ट और राइट हैंड साइड में क्या होता है, दो मिरर होता है। तो उस मिरर में पीछे जो बहुत बड़ा ट्रक भी आ रहा होता है, बस भी आ रही होती है, तो आपको छोटे से मिरर में उसका कंप्लीट इमेज दिख जाता है। और उसमें प्रयोग किया जाता है उत्तल दर्पण। कौन सा दर्पण? ये है आपका कन्वेक्स, कन्वेक्स मिरर, ठीक है, याद रखेंगे कन्वेक्स मिरर, इसका उत्तर है उत्तल दर्पण, जो पीछे की वस्तुओं को थोड़ा छोटा दिखाई देता है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। अक्सर हम उत्तल अवतल में कन्वेक्स कनकेव में भी कंफ्यूज होते हैं, तो याद रखेंगे अवतल वर्ड आ रहा है, अ और उ को कीवर्ड लीजिए और यहाँ पे वी और एक्स को कीवर्ड लीजिए। तो वी पहले आता है कि एक्स पहले आता है, अ पहले आता है कि उ पहले आता है, तो अ पहले आता है। तो अवतल के लिए हम कनकेव यूज करेंगे क्योंकि वी और एक्स में वी पहले आता है। उत्तल दर्पण में क्या देखते हैं हम, यहाँ पे देखते क्या है, उत्तल अ और उ में उ बाद में आ रहा है, तो इस प्रकार वी और एक्स में एक्स बाद में आ रहा है, अल्फाबेटिकली चले तो। तो इस प्रकार हम याद रख सकते हैं। और भी तरीके लेंस में आएगा तो और दूसरा तरीका भी बताऊंगा। ये बात सभी क्लियर हो गई। तो ये उसका उत्तर जो है डी उत्तल दर्पण है, कन्वेक्स मिरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लाते हैं हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है, जनरली यूज है अवतल लेंस, उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस, अवतल दर्पण। तो यहाँ पे देखो इस प्रकार की चीजें में हम हड़बड़ी से इस प्रकार के क्वेश्चन भी एक्चुअल में आया हुआ क्वेश्चन है, हम उत्तल अवतल को करते हुए ना यहाँ पे हम देखना भूल जाते हैं दर्पण है, तो भाई हम देखने में दर्पण का तो कोई रोल ही नहीं है दृष्टि में, ठीक है, क्योंकि आंख आंख में फिट होने वाला है, तो दर्पण वाले ऑप्शंस को तो क्लियर ही कर दो, हटा ही दो। अब ऐसा है अवतल लेंस या उत्तल लेंस, तो याद रखना यहां से फिर से कीवर्ड ले लो, अ को लो और उ को लो, ठीक है, अ को लो और उ को लो, या फिर वी को लो और एक्स को लो, इसमें भी हम वही चीज अप्लाई करेंगे। यहां पे याद रखना दूर दृष्टि, दूर दृष्टि में यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे निकट दृष्टि, निकट दृष्टि, तो इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए अवतल उत्तल लेंस में बहुत कंफ्यूजन होता है, खासकर एग्जाम हॉल में तो बहुत ज्यादा होता है। तो यहाँ पे देखेंगे आप, देखिए अ पहले आ रहा है कि उ पहले आ रहा है, वी पहले आ रहा है कि एक्स पहले आ रहा है, बस हो गया आपका उत्तर आ गया। दूर दृष्टि में कौन दूर है कौन पास है, निकट दूर में अ और उ में कौन दूर है भाई, उ दूर है कि नहीं, अल्फाबेटिकली अ आ ई उ है ना, आते हैं ना, तो उ जो दूर है तो इस प्रकार यहाँ पे क्या लिखेंगे, उत्तल लेंस यूज करेंगे। और उत्तल लेंस को क्या कहते हैं, कन्वेक्स कहते हैं। तो इंग्लिश मीडियम वाले हैं तो इस प्रकार याद रख लें, कन्वेक्स लेंस। निकट दृष्टि दोष ऑटोमेटिकली सॉल्व हो गया क्योंकि ये उत्तल है तो ये ऑब्वियसली अवतल होगा।
तो अवतल याद रखेंगे, अवतल लेंस। तो इस प्रकार जब भी एग्जाम हॉल में कंफ्यूजन होगा इसे याद रख लेंगे, अ और उ को जो पहले आ रहा है अकॉर्डिंगली निकट में जो है पहले आ रहा है अ, यानी कि अवतल यानी कि कनकेव, ठीक है, कनकेव लेंस यूज होगा। क्लियर हो गया आप सभी को। तो यहाँ पे दूरदृष्टि दोष में होता क्या है, जो चीजें दिखाई देती है, जैसे दूर की चीजें दिखाई देती हैं, पास की दिखाई नहीं देती, थोड़ा सा उल्टा टाइप का होता है इसमें। तो दूरदृष्टि दोष हाइपरमेट्रोपिया में दूर की वस्तुएं जो होती हैं दिखाई देती हैं और पास की दिखाई नहीं देती। सिमिलरली आप निकट दृष्टि दोष या मायोपिया में क्या होता है, निकट की वस्तुएं दिखाई देती हैं और दूर की वस्तुएं दिखाई नहीं देती हैं। अगर रेटिना के संदर्भ में एक्चुअल में इसे बनाया गया है, याद रखना कि रेटिना से दूर बनता है इसलिए दूर दृष्टि कहते हैं, और रेटिना, रेटिना के निकट बनता है इसलिए इसे हम निकट दृष्टि दोष कहते हैं, ठीक है। इस प्रकार याद रखेंगे। अगर रेटिना वाला कंफ्यूज हो रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप ये अवतल उत्तल वाला ये कंसेप्ट आप याद रख सकते हैं, जिसके बेस पे आसानी से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। एक और होता है, आपने आ, ये चीजें याद होगी आपको, जैसे कि एक एस्टिग्मेटिज्म होता है और एक प्रेस बायोपिया होता है, वो दो डिसीज को भी आप देख के जाएंगे, ठीक है, वहां से भी आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीजें हमको क्लियर हो जाएगी। तो ये चार प्रकार के दोष आपको याद रखना है, ठीक है। चलो मैं बता ही देता हूं, तो ये दोनों को भी देख लीजिए आप लोग। तो यहाँ पे आप निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष देखने के बाद दो चीजें और आ रही हैं। यहाँ पे एक होता है जरा दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष या फिर प्रेस बायोपिया, ठीक है। इसमें ना व्यक्ति जो है दूर की दिखाई भी नहीं देती और पास की भी दिखाई नहीं देती। तो ये क्या होता है, एस्टिक में जो होता है प्रेस बायोपिया होता है या फिर जरा दृष्टि दोष होता है, ठीक। तो दूर की भी नहीं दिखाई देती, पास की भी नहीं दिखाई देती, तो कौन सा यूज किया जाता है, जो होता है द्विवलनी लेंस यूज किया जाता है, बाईफोकल लेंस यूज किया जाता है। क्या यहाँ पे याद रखेंगे, बाईफोकल फोकल लेंस जो है इसमें प्रयोग किया जाता है। ये हाल फिलहाल के व्यापम में पूछा जा चुका है, ठीक है। बाईफोकल लेंस किसमें यूज किया जाता है, जरा दृष्टि दोष, जिसमें दूर की भी दिखाई नहीं देती, पास की भी दिखाई नहीं देती, बुजुर्गों में होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए एस्टिग्मेटिज्म या अबिंदुकता कहते हैं, अबिंदुकता या एस्टिग्मेटिज्म कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे एस्टिग्मेटिज्म में क्या होता है ना, हॉरिजेंटल चीजें दिखाई देंगी ना वर्टिकल चीजें है ना दिखाई देंगी, दोनों ही दिखाई नहीं देती। तो इस प्रकार की चीजों में हम क्या यूज करते हैं, सिलिंड्रिकल लेंस यूज करते हैं, सिलेंडर प्रकार के जो है लेंस यूज किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार यहाँ याद रख सकते हैं एस्टिग्मेटिज्म को, जिसमें क्षैतिज भी दिखाई नहीं देती, हॉरिजॉन्टल भी दिखाई नहीं देती और ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकल चीजें भी दिखाई नहीं देती, तो सिलेंड्रिकल लेंस इसमें प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ये बातें सभी को क्लियर हो गया। अब यहाँ पे ध्यान देंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व है। तो यहाँ पे विद्युत चालकता वाला तत्व देखिए क्या क्या ऑप्शन है, चांदी, कॉपर, एल्यूमिनियम, लोहा। ये हम केमिस्ट्री वाले पार्ट में भी पढ़े थे कि ज्यादा कंडक्टिविटी किसमें मिलती है। सबसे पहले क्या होती है, चांदी में सबसे ज्यादा मिलती है, उसके बाद कॉपर में मिलती है, उसके बाद क्या होता है आपका एल्यूमिनियम में मिलता है, और उसके बाद जो होता है टंगस्टन में मिलता है, देन आफ्टर बाद में जो है लोहे का नंबर आता है। तो देखिए ऑप्शन क्या क्या है इसमें, चांदी, कॉपर, एल्यूमिनियम, लोहा। तो यहाँ पे उसका उत्तर क्या होगा, ए सिल्वर होगा। ये बातें आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये है शुष्क सेल है, ड्राई सेल है, प्राथमिक सेल, द्वितीयक सेल, तृतीयक सेल, इनमें से कोई नहीं। ये याद रखेंगे प्राइमरी सेल और सेकेंडरी सेल आपके मेंस में भी पूछा जा चुका है, प्रीलिम्स में भी पूछा जा चुका है। तो ध्यान देंगे, जब हम क्या करते हैं प्राइमरी सेल को कहते हैं, तो प्राइमरी सेल क्या है, एक बार यूज करेंगे तो उसे दोबारा रिचार्ज नहीं किया जा सकता। जैसे आप जो टॉर्च, जो लंबी जो टॉर्च होती है उसमें क्या छोटे छोटे बैटरी लगते हैं, ड्राई सेल लगते हैं। तो यहाँ पे जो ड्राई सेल होता है उसे एक बार यूज करते हैं, उसे फेंक देते हैं। लेकिन एक दूसरा प्रकार का कैमरा वाला चार्जर, आप कैमरा वाला बैटरी याद रखते हो, उसे रिचार्ज किया जाता है। तो प्राइमरी सेल को हम रिचार्ज नहीं कर सकते, सेकेंडरी सेल को रिचार्ज कर सकते हैं। पहला पॉइंट ये याद रखेंगे। दूसरा पॉइंट ये है कि प्राइमरी सेल को क्या हम क्या करेंगे, जो है केमिकल एनर्जी को, केमिकल एनर्जी को हम क्या है इलेक्ट्रिक एनर्जी में क्या करेंगे, कन्वर्ट कर लेते हैं और यूटिलाइज कर लेते हैं। लेकिन यहाँ सेकेंडरी सेल में क्या होता है, हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक को केमिकल में बदले, फिर केमिकल को फिर इलेक्ट्रिक में, मतलब एक चक्र बन जाता है कि इलेक्ट्रिक एनर्जी को केमिकल एनर्जी बदल दिया है ना, आप विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में भी, रासायनिक ऊर्जा को फिर चार्ज करके इलेक्ट्रिक ऊर्जा में बदल दिए और बार बार इसमें यूटिलाइज कर रहे हैं, तो ये द्वितीयक सेल है। आपको यहाँ पे याद रखना कि मैं बताया था कि प्राइमरी सेल के एग्जाम्पल, तो वी एल डी डी से याद रखेंगे, वी एल डी डी जिन्होंने मेरा सेशन देखा है यूट्यूब के प्लेलिस्ट में दिया हुआ है, आप फिजिक्स का ये लेक्चर है, तो इसमें मैं बताया था प्राइमरी और सेकेंडरी में जो होता है एनोड कैथोड क्या क्या होता है ये भी पूछा जाता है, तो वो लेक्चर को जरूर देख लीजिए आप। दूसरा क्या है, यहाँ पे टाइप ऑफ प्राइमरी सेल जब पूछा जाए तो यहाँ पे वी जो होता है वोल्टी सेल, एल जो होता है लेक्लांसे सेल, डी जो होता है डेनियल सेल और फिर डी होता है ड्राई सेल या शुष्क सेल। तो यहाँ पे ड्राई सेल दिया हुआ है, तो यहाँ पे इसका उत्तर क्या हो जाएगा, प्राइमरी सेल हो जाएगा। आई रिपीट, वोल्टी सेल, ठीक है, लेक्लांसे सेल, डेनियल सेल और फिर डी का जो है ड्राई सेल। तो इस प्रकार चार प्रकार के सेल आप याद रखेंगे, यहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद देखिए कॉस्मिक किरणें, अंतरिक्ष से आने वाली एक ऐसी किरणें जो अभी भी रहस्य बना हुआ है, कॉस्मिक किरणें हैं, ये एक्चुअल में एनसीईआरटी से लिया गया है। तो याद रखेंगे ये चार्ज पार्टिकल होते हैं, बस इतना ही याद रखेंगे, ये चार्ज पार्टिकल होता है, इसमें बहुत सारे फोटान भी इसमें मिल जाएंगे। तो ये इस प्रकार याद रखेंगे, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है, याद रखेंगे, विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, ठीक है। इस प्रकार अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
तो यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन जो है वो है संचार में प्रयुक्त फाइबर ऑप्टिकल केबल किस सिद्धांत पर काम करता है। अभी जैसे इंटरनेट का जमाना है कि हम 4G, 5G इस प्रकार यूज करने के लिए हम क्या करते हैं, ऑप्टिकल फाइबर वाली चीजें यूज करते हैं, जहां पे हमको ये पता है प्रकाशिक तंतु आपने पढ़ा होगा, तो जिसमें कि जितनी एनर्जी जाती है उतनी एनर्जी जो है वहां पे आउटपुट प्राप्त होता है। यहाँ पे 100 दिए थे इनपुट तो 100 आउटपुट निकलेगा, कोई ऊर्जा जो है क्षय नहीं होती। तो इस प्रकार हाई स्पीड इंटरनेट के लिए यूज किया जाता है कम्युनिकेशन में। तो किस पर आधारित होता है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। इवन दो चार और एग्जांपल मैं बता देता हूं, जैसे कि हीरे का इतना ज्यादा चमकना, कांच टूट गया तो चम, वो टूटा हुआ भाग बहुत चमकीला दिखाई देता है। सिमिलरली आप परख नली टूट गई तो वो भी चमकीला दिखाई देता है। तो ये सभी प्रकार के जो है एग्जाम्पल किसके हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के हैं। आपको ये भी पता होगा मिराज या मृग मरीचिका, वहां पे भी कौन सी घटना होती है, आ, जो रेगिस्तान या डेजर्ट में क्या होता है, मृग मरीचिका में के कारण वो कब क्यों निर्मित होती है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण निर्मित होती है, जिसमें हमको वहां पानी है टाइप का आभास होता है, क्योंकि वो खजूर के पेड़ या दूसरे पेड़ के नीचे छांव होती है तो हमको ऐसा आभास होता है कि वहां पानी का स्रोत है, जबकि वहां जाने पर वहां पे पानी नहीं होता। तो इस प्रकार याद रखेंगे। तेल दीप की पत्ती में तेल ब्लैंक के कारण ऊपर उठता है, ये क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए मैंने इसे लिया था। तो यहाँ पे देखिए ये जो है बेसिकली क्वेश्चन है कैपिलरी या केशिका का। तो ऑप्शन देखते हैं, दाब अंतर, केशिका क्रिया, तेल की निम्न श्यानता और गुरुत्वीय बल। तो गुरुत्वीय बल तो है नहीं इसमें कहीं पे कुछ चीजें, क्योंकि ऊपर चढ़ने वाली बात आ रही है, तो यहाँ पे इसका अगेंस्ट हो गया। दाब अंतर और केशिका क्रिया, तेल की निम्न श्यानता। तो निम्न श्यानता होगा तो जो ज्यादा, जितनी कम विस्कोसिटी होगी उतना तेज फैलेगा। जैसे तेल और पानी को देखेंगे, जिसकी विस्कोसिटी कम है तो वो ज्यादा फैल जाएगा। तो जैसे मान लो देखिए, देखते क्या है, तेल जो है थोड़ा धीरे धीरे बहता है तो उसकी विस्कोसिटी क्या हो जाएगी, उसकी ज्यादा है, और तो वहां पे हो जाएगा, तो यहाँ पे जो है ज्यादा होने पर ऊपर तो चढ़ नहीं पाएगा। तो इस प्रकार विस्कोसिटी वाला जो है हम इसमें हटा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखते क्या है, केशिका क्रिया, कैपिलरी फंक्शन। तो इस केशिका को चीजें याद रख लें। आपने कभी नोटिस किया है कि किसान प्रतिवर्ष अपने खेतों की जुताई यानी कि सॉइल प्लगिंग क्यों करता है? गर्मी के दिनों में करता है, क्यों करता है, इसे आपको कभी पता होगा। तो यहाँ पे भी क्या होता है, इसी प्रकार का कैपिलरी बन जाता है। देखो कैपिलरी क्या होता है, आप कांच के केस में समझिए, एक कांच की इतनी पतली नली होती है जिसका रेडियस या त्रिज्या या उसकी व्यास बहुत कम होती है, बहुत ही ज्यादा कम होती है। तो जब इसे हम क्या किसी पानी में रखते हैं, तो पानी में रखते क्या है, तो जो भी इसकी जो है दीवार को क्या करेगा, भिगो देगा। जैसे कांच के केस में जो इसकी दीवार को भिगो देगा, वो जैसे पानी है तो पानी क्या ऊपर चढ़ के आ जाता है।
तो क्या होते हैं, जब खेतों की जुताई करता है किसान तो वहां पे भी क्या छोटे छोटे इस प्रकार पोर्स बन जाते हैं, तो वहां कांच तो होता नहीं है, लेकिन जो है नेचुरली वहां छोटे छोटे इस प्रकार कैपिलरी बन जाते हैं और नीचे का पानी जो है इस प्रकार ऊपर आता है और फिर खेतों में जो है बेहतर फसल होती है। इसे याद रखेंगे। तो यहाँ पे तेल का दीप भी अगर पूछा जाए तो यहाँ पे तेल का दीप यानी कि बत्ती स्टोव की बात कर रहा है सीधा सीधा। तो बत्ती स्टोव में भी क्या होता है, नीचे मिट्टी का तेल है, मिट्टी का तेल जो है जैसे जैसे हम देखते हैं वहां पे बत्ती होता है तो वहां पे छोटी छोटी कैपिलरी बन जाते हैं और मिट्टी का तेल ऊपर आता है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम लाइक माचिस के थ्रू फिर फाइनली जलाते हैं, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। अब आपको यहाँ से संबंधित देखो, हमने एक कंसेप्ट यहाँ पे समझा है कि जो इसकी दीवार को भिगो देता है वही क्या है, इसके प्रति क्या है, इस विस्कोसिटी को इस लाइक कैपिलरिटी को प्रदर्शित करेगा। तो पारा जो है इसकी विस्कोसिटी को प्रदर्शित नहीं करता है, याद रखेंगे, ठीक। ये बात सभी को क्लियर हो गई। इसके बाद देखते हैं कि एक क्वेश्चन छूट गया है, जहां तक हम उस कुछ चीज को देखते हैं। यस इट इज करेक्ट, सभी चीजें क्वेश्चंस इसमें हो गए हैं। आ, हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ और प्रश्नों के साथ, जिसमें कि आपको जनरल साइंस के कुछ बेसिक एंड अप्लाइड वाला पार्ट समझने को मदद मिले, ताकि आप अपने एग्जाम में बेहतर स्कोर कर पाएं। तो इसी शुभकामना के साथ आज की सेशन यही समाप्त करते हैं। Thank you so much, have a nice day.